Hello everyone, welcome back to my channel. Friends, आज हम CTET July 2018 paper first के जो Hindi Pedagogy के 15 क्वेश्चंस हैं उनके आंसर्स को डिस्कस करेंगे। उससे पहले मैं आपको एक बात बता दूं कि जो CTET है उसका नोटिफिकेशन इसी मंथ में आने वाला ही है, ठीक है। तो जो लोग अपनी स्टडी को कंटिन्यू किए हुए हैं तो वो तो अच्छी बात है, पर अगर जो सोच रहे हैं कि 10 दिन पहले ही स्टडी स्टार्ट करेंगे और पढ़ लेंगे तो फ्रेंड्स सिलेबस जो है वो आपका इतना ज़्यादा हो जाता है कि आप उसको इतनी जल्दी कवर नहीं कर सकते, ठीक है। तो आप जो हैं वो अपनी स्टडी को कंटिन्यू करिए, पढ़ते रहिए ताकि Exam में अच्छे मार्क्स गेन करें। और एक बात और है, आप सभी को बता पता होगा कि जो CTET का आपका जो सर्टिफिकेट है वो लाइफ टाइम वैलिड कर दिया गया है, ठीक है। तो चेंजेस होने भी कुछ ना कुछ ज़रूरी हैं। तो CTET का जो Exam है वो ऑनलाइन होने की बात हुई है कि ऑनलाइन Exam होगा आपका CTET का, जो अब ये इस बार वाला जो Exam होगा CTET का वो वाला। तो अब ये तो क्लियरली जो आपको पता चलेगा वो आपको जब नोटिफिकेशन आ जाएगा तभी आपको पता चलेगा, ठीक है। उसके बाद ही आपको मालूम हो जाएगा। उसका भी हम जो वीडियो है वो आपको बना के प्लेलिस्ट में डाल देंगे, आप देख लीजिएगा, ठीक है। तो हमारा और ये इसीलिए कही जा रही है ऑनलाइन होने के बाद क्योंकि सिलेबस जो है उसमें भी पैटर्न में भी चेंज किया गया है और लाइफ टाइम कर दिया गया है, इसलिए अब ऑनलाइन होने की बात की जा रही है, ठीक है। और एक चीज़ और है कि अब जो कंपटीशन है उसका लेवल इतना हाई होता जा रहा है कि जो पढ़ेगा बाजी भी वही मारेगा। तो इसलिए आप, मैं यही चाहूँगी कि आप जो है वो अपनी स्टडी को कंटिन्यू रखिए, ठीक है। तो अब हम जो है अपना लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। Hindi Pedagogy के जो 15 क्वेश्चन है उनको डिस्कस करेंगे। तो हमारा जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो है Hindi Pedagogy का, वो है हमारा स्टार्ट क्वेश्चन नंबर 106 से। यहाँ से हमारे Hindi Pedagogy के 15 क्वेश्चन स्टार्ट हैं। क्वेश्चन नंबर 106 है, बच्चे सामाजिक अंतःक्रिया से भाषा सीखते हैं, ठीक है। यहाँ किसकी बात की जा रही है? सामाजिक अंतःक्रिया। तो अब ये विचार जो है वो किसका है ये पूछा जा रहा है। सोशल इंटरेक्शन के द्वारा माध्यम से भाषा सीखते हैं। तो देखिए, मैंने पहले भी आपको ये बताया था कि सोशल कल्चरल जो थ्योरी है वो वाइगोत्स्की के द्वारा दी गई है। वही सामाजिक अंतःक्रिया की बात करते हैं कि बच्चा जो है वो समाज के लोगों के साथ सोशल इंटरेक्शन के माध्यम से भाषा को क्या करता है, सीखता है। तो हमारा जो इसका राइट आंसर बनेगा वो होगा option number first, Vygotsky is the right answer. अब क्वेश्चन नंबर 107 देख लेते हैं। इसमें क्या कहा जा रहा है? 107 कह रहा है प्राथमिक स्तर के बच्चों के भाषा विकास की दृष्टि से सर्वाधिक महत्वपूर्ण है, ठीक है। कौन सी चीज़ जो है वो इम्पोर्टेंट है इनमें से? तो देखिए इस क्वेश्चन में इस क्वेश्चन में ये कहा जा रहा है कि प्राइमरी लेवल पर बच्चों में भाषा विकास के लिए जो सबसे ज़रूरी है वो क्या है। तो देखिए ये चारों ही चीज़ें जो हैं वो चारों ही चीज़ें यानी कि सारी चीज़ें जो हैं वो इम्पॉर्टेंट हैं, पर सबसे पहले सबसे ज़्यादा जो इम्पॉर्टेंट है वो है बाल साहित्य।
बाल साहित्य के माध्यम से क्या होता है कि बच्चे की भाषा में ज़्यादा से ज़्यादा सुधार किया जा सकता है। अगर आप छोटी छोटी कहानियों के टुकड़े जो होते हैं छोटी छोटी कहानियों को टुकड़ों में, यानी कि टुकड़ों के रूप में आप बच्चों के सामने अगर उनके समक्ष प्रस्तुत करोगे तो क्या होगा, बच्चा जो है वो और भी बेहतर ढंग से सीखेगा। तो हमारा जो इसका राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर थ्री, ये हमारा जो है वो बाल साहित्य बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 108 क्या कह रहा है, इसको देख लेते हैं। ये कह रहा है भाषा सीखने और भाषा अर्जित करने में मुख्य अंतर का आधार, ठीक है, डिफरेंस पूछा जा रहा है, अंतर का आधार क्या है, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले ज़रूरी है कि भाषा सीखना और भाषा को अर्जित करना, इन दोनों में डिफरेंस है, ये क्या है, ठीक है। तो देखिए भाषा सीखना यानी बच्चा अदर लैंग्वेज को सीख रहा है, ठीक है, उसको सीखने का क्या कर रहा है, प्रयास कर रहा है। फॉर एग्जाम्पल अगर बच्चा बंगाली है तो वह हिंदी भाषा को सीखने का प्रयास कर रहा है, उसको बंगाली तो आती ही है। और इसी जगह अगर देखिए बच्चा जो है वो बंगाली भाषा को जानता है तो ये उसका क्या है, भाषा का अर्जन करना कहलाएगा कि उसको वो चीज़ उसके अंदर जो है वो स्वाभाविक है, ठीक है, उसको आती है। क्योंकि भाषा का अर्जन का मतलब हुआ कि बच्चा जो है वो जन्म से अपनी मातृभाषा सीख रहा है और मातृभाषा बंगाली है उसकी, ठीक है। इसका मतलब बंगाली लैंग्वेज का अर्जन करना उसके लिए क्या होगा, सहज और स्वाभाविक है, वह उस लैंग्वेज का अर्जन तो कर ही लेगा, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर जो हमारा ये 106 है, इसमें ये पूछा जा रहा है कि इन दोनों में मुख्य अंतर की भूमिका जो है वो इनमें से कौन निभाता है। तो इसका जो हमारा राइट आंसर होगा वो होगा हमारा ऑप्शन नंबर टू, भाषाई परिवेश। आप बच्चे को जैसा भाषाई परिवेश देंगे, बच्चे की भाषा का जो विकास है वो वैसा ही होगा, वह उसी अकॉर्डिंग जो है वो चीज़ों को सीखेगा, ठीक है। तो हमारा इसका राइट आंसर जो है वो ऑप्शन नंबर टू हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अब हमारा है 108 के बाद 109। इसमें कहा जा रहा है कि प्राथमिक स्तर पर यानी कि प्राइमरी लेवल पर बच्चों की भाषा के आकलन में आप सर्वाधिक महत्व किसे देंगे, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्या होगा। तो इसका जो हमारा राइट आंसर होगा वो होगा पोर्टफोलियो, ठीक है, ये हमारा बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। अब पोर्टफोलियो क्या है वो हम समझ लेते हैं। पोर्टफोलियो में विद्यार्थी के द्वारा जो भी किए गए, उसके द्वारा जो भी संपन्न किए गए कार्य होते हैं, ठीक है, उनका ब्यौरा होता है उसमें, ठीक, पूरा रिकॉर्ड होता है। तो अगर आपको बच्चे को भाषा, बच्चे की जो भाषा है उसका आकलन करना है तो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्या होगा, वो होगा हमारा पोर्टफोलियो। ये हमारा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 108 क्या कह रहा है, 108 में देखिए कहा जा रहा है पढ़ने की प्रक्रिया, ठीक है, पढ़ने की प्रक्रिया में सर्वाधिक महत्वपूर्ण है। तो देखिए सबसे ज़्यादा जो महत्वपूर्ण है वो है उसका मीनिंग, या इसका जो हमारा 110 का आंसर होगा अर्थ यानी कि मीनिंग, यानी कि बच्चा जो भी पढ़ रहा है कम से कम उसे उसका मीनिंग पता होना ज़रूरी है, तभी वो मतलब अच्छी तरह के तरह से उस चीज़ को समझ पाएगा। अक्षर ज्ञान, यह यह सारी चीज़ें जो होती हैं जैसे गति हो गया, प्रवाह हो गया, अक्षर ज्ञान हो गया, ये सारी चीज़ें क्या है उसके मीनिंग में आपका क्या है उसमें जुड़ी हुई हैं उन चीज़ों को, ठीक है, वो सारी चीज़ें उसमें जुड़ी हुई हैं। तो और अगर प्रवाह की बात करें तो बच्चे को अगर किसी भी चीज़ का मीनिंग होगा, पता होगा, तो वो क्या है उस चीज़ को बहुत ही अच्छी तरीके से मतलब प्रवाह के रूप में, गति के रूप में उसको फ्लुएंसी के साथ बोल पाएगा, ठीक है। तो हमारा इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो क्या होगा, मीनिंग, ये हमारा राइट आंसर होगा। 111 क्वेश्चन क्या है, 111 में है बच्चों को लिखना सिखाने में सबसे अधिक महत्वपूर्ण है। तो देखिए इस क्वेश्चन में जो पूछा जा रहा है वो कहा जा रहा है कि अगर आप बच्चों को लिखना सिखाते हैं तो उसके लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्या है। तो इसमें कुछ ज़्यादा बताने की ज़रूरत नहीं है। हम सबसे पहले क्या करते हैं, मैंने आपको पहले भी ये बात बताई थी कि बच्चा जो है वो अपने विचारों की जो अभिव्यक्ति है वो बोलकर और लिखकर दोनों ही तरीके से कर सकता है। बच्चा जो अभिव्यक्त करना चाहता है वह लिखकर भी कर सकता है, जो कि उसको लिखना सीखने में भी इम्पॉर्टेंट रहेगा। तो हमारा 111 का राइट आंसर जो है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट, विचारों की अभिव्यक्ति, ये हमारा सही आंसर होगा। 112 क्या कह रहा है इसको देख लेते हैं। इसमें कहा जा रहा है प्राथमिक स्तर के बच्चों के लिए पाठ्य पुस्तक के निर्माण में, जब यानी कि जब हम बुक्स का निर्माण करते हैं तो आप सर्वाधिक महत्वपूर्ण किसे मानते हैं, इनमें से कौन सी चीज़ जो है जिसका समावेश हमें पाठ्यपुस्तक का निर्माण करते समय किया जाना चाहिए, ये पूछा जा रहा है। तो देखिए इसका जो हमारा राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर थ्री, भाषा की जो विभिन्न रंगतें हैं उसको प्रस्तुत किया जाए उसमें, कि जब हम पाठ्यपुस्तक का निर्माण करें तो उसमें विभिन्न जो भाषाएँ हैं उनकी रंगतें प्रस्तुत करें, जिससे कि बच्चों का जो इंटरेस्ट है वो बुक्स की तरफ मतलब ज़्यादा रहे और वो उस चीज़ को बहुत अच्छे तरह से समझ पाएँ, ठीक है, बेहतर ढंग से सीख सकें, इसलिए भाषा की रंगतें, ये हमारा राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 113 है, इसमें कहा जा रहा है बहुभाषिक कक्षा में मातृभाषा प्रयोग को क्या करना चाहिए, ठीक है, यानी कि मल्टीलिंगुअल जो क्लासेस होती हैं उनकी बात की जा रही है, ठीक है। एक ऐसी कक्षा जहां विभिन्न भाषाई परिवेश के बच्चे हों तो अध्यापक का जो दायित्व है वो ये है कि टीचर जो है वो उन सभी बच्चों की जो भाषाएं हैं उन सभी की भाषाओं का सम्मान करना चाहिए उसको, ताकि बच्चा जो है वो अपने विचारों को बहुत अच्छी तरह से अभिव्यक्त कर सके और अपनी बात को कह सके। तो इसका जो हमारा राइट आंसर होगा वो होगा स्वीकार किया जाना चाहिए, ठीक है। अब 114 क्या कह रहा है, 114 में है भाषा सीखने सिखाने में सर्वाधिक महत्वपूर्ण है। तो इसका जो हमारा राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर थ्री, भाषा का समृद्ध परिवेश, ये हमारा राइट आंसर हो जाएगा कि जैसा एटमॉस्फेयर होगा बच्चा जो है बच्चे की भाषा भी उसी परिवेश के अनुसार ही क्या होगी, निखरेगी, डेवलप होगी। ये हमारा बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। 115 देख लेते हैं। 115 में ये कहा जा रहा है कि भाषा कौशल, ठीक है, लैंग्वेज स्किल की बात की जा रही है, उसके संबंध में कौन सा कथन सही नहीं है। यहाँ कहा गया है कि कौन सा कथन जो है वो सही नहीं है।
तो देखिए इस क्वेश्चन को क्या है कि जो लैंग्वेज स्किल है उसके बारे में हम पहले भी बात कर चुके हैं, ठीक है, कि ये जो है वो कितने टाइप्स के होते हैं, फोर टाइप्स के होते हैं। मैंने आपको पहले भी जो वीडियो बनाई थी उसमें बताया था, ठीक है। और इस टाइप का जो क्वेश्चन है वो हर बार CTET में पूछा जाता है कि लैंग्वेज स्किल में हमने बात ये की थी कि एल एस आर डब्ल्यू, यानी कि सबसे पहले हम क्या करते हैं, लिसनिंग, स्पीकिंग, रीडिंग और फिर राइटिंग, ठीक है। एल एस आर डब्ल्यू ये हो गया हमारा सीक्वेंस, ठीक है, लिसनिंग, स्पीकिंग, रीडिंग और राइटिंग, यानी कि तो ये जो है इसका सीक्वेंस हो गया। इसका जो हमारा राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर फोर। यहाँ पे कहा जा रहा है कि भाषा कौशल जो होते हैं वो एक क्रम में ही सीखे जाते हैं। मैंने आपको पहले भी कहा था एक क्रम में सीखे जाते हैं, ठीक है, लेकिन यहाँ कहा जा रहा है एक क्रम में ही सीखे जाते हैं, ये संभव नहीं है, तो ये जो है हमारा गलत हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद वन हंड्रेड सिक्सटीन क्वेश्चन क्या है, वन हंड्रेड सिक्सटीन कह रहा है बच्चों के भाषा प्रयोग में होने वाली जो गलतियां हैं, यहाँ पर त्रुटियों की बात की जा रही है कि संबंध में कौन सा कथन उचित नहीं है। तो देखिए इसका जो हमारा राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर टू, त्रुटियों का जो अर्थ है वो है भाषा अज्ञानता। ये हमारा जो है वो राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि वो कह रहा है यहाँ पे नॉट में आंसर पूछा गया है। एक सेकेंड, यहाँ पे किस में आंसर पूछा गया है, ये कह रहा है कि त्रुटियों के संबंध में कौन सा सही नहीं है, ठीक है। तो भाषा अज्ञानता मतलब है त्रुटियों का, ये हमारा जो है ये नहीं होता है, तो यही हमारा राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि भाषा की अज्ञानता से त्रुटियों का मतलब नहीं है। गलतियां जो होती हैं वो क्या होती हैं, सीखने सिखाने का क्या होती हैं, हिस्सा होती हैं। फॉर एग्जाम्पल यदि क्लास में कोई बच्चा जो है कोई गलती कर रहा है या फिर कोई मतलब गलत आंसर दे रहा है मान लीजिए, तो इसका मतलब कि टीचर जो है जो भी सिखा रहा है तो वह ध्यान दे रहा है, वो बच्चा जो है वो उस चीज़ पर ध्यान दे रहा है, मतलब कोई ना कोई उसका आइडिया निकल के आ रहा है, तभी तो वो गलत आंसर दे रहा है, चाहे वह गलत ही क्यों ना बोल रहा हो। तो गलतियाँ जो होती हैं वो क्या है, एक सीखने सिखाने का हिस्सा होती हैं, पार्ट होती हैं। तो यही हमारा जो है वो सही आंसर हो जाएगा। Question number one hundred seventeen, question number one hundred seventeen में कहा जा रहा है निम्न में से कौन सा प्रश्न बच्चों के भाषा आकलन की दृष्टि से सर्वाधिक उपयोगी है, ठीक है। ये पूछा जा रहा है कि आप जो हैं वो बच्चों के भाषा आकलन की दृष्टि से सबसे ज़्यादा ज़रूरी आपके लिए यूजफुल क्या होगा। तो देखिए इसका जो हमारा राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर टू, ईदगाह कहानी को अपनी भाषा में सुनाइए। ये हमारा बिल्कुल सही आंसर होगा कि बच्चे जो हैं वो ईदगाह कहानी को जिस रूप में जैसे समझ, समझते हैं तो क्या करते हैं, अपने शब्दों में उसका वर्णन भी उसी प्रकार से करते हैं। यह बच्चे की भाषा को आकलन करने का सबसे ज़्यादा उपयोगी तरीका रहेगा। ये हमारा सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू। वन हंड्रेड एटीन में कहा जा रहा है बच्चों में भाषा सीखने की जो क्षमता है, ठीक है, यानी कि बच्चों में जो भाषा सीखने की क्षमता है वो क्या होती है, तो वो जो होती है वो जन्मजात होती है। बच्चे जो होते हैं वो जन्मजात उनमें प्रवृत्ति होती है भाषा सीखने की। क्वेश्चन।
क्वेश्चन नंबर 119 जो है इसमें कहा जा रहा है बच्चों के भाषा सीखने में सर्वाधिक महत्वपूर्ण है, तो इसका जो हमारा राइट आंसर होगा वो होगा बातचीत करना, ऑप्शन थ्री ये हमारा राइट आंसर हो जाएगा कि बच्चों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा बातचीत की जाए, तो इसका जो है हमारा ये सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री। 120 है प्राथमिक स्तर पर, प्राथमिक स्तर पर भाषा सीखने सिखाने का अर्थ है क्या है, यानी कि प्रा-, प्राइमरी लेवल पर जो भाषा सिखाई जाती है उसमें सीखने सिखाने का अर्थ है उसको कि बच्चा जो है भाषा का प्रभावी प्रयोग, ये हमारा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर, ये ऑप्शन नंबर टू जो है वो हमारा स-, करेक्ट आंसर होगा कि बच्चा भाषा का प्रभावी तरीके से यूज कर सके, ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी भी है। ठीक है, तो फ्रेंड्स यह था Hindi Pedagogy का डिस्कशन। अगर अभी भी आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो को लाइक, कमेंट और चैनल को सब्सक्राइब करें। नेक्स्ट वीडियो में हम फिर मिलेंगे, तब तक के लिए बाय बाय और नए डिस्कशन के साथ। ठीक है, थैंक यू।